जैन दोस्तों मैं मनीश मिस्त्रा अभिनना कासरेजनी भाई मरीश सर्मया आपका सवागत है आज हम घड़ी का आखरी क्लास पढ़ने वाले हैं अगर आपने बाखी के क्लास नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूं उसे जरूर देख लें क्योंकि यह पढ़ने का यही सही तरीका भी होता है कि अगर हम कोई क्लास अटेंड कर रहें तो उसके पीछे के जितने क्लास हो रखें उसको जरूर अटेंड कर लें क्योंकि कभी भी हम कोई चैप्टर पढ़ें तो एक डिक्स्नरी वे में पढ़ें क्योंकि हर क्लास पिछले वाले पसनों को सॉल्व कर रहे थे और गलत घड़ी वाले चार पैटन हमने कवर कर लिया है आज पांच में पैटन से बात को आगे बढ़ाना है आए पांच में बढ़ाते हैं तो क्या इसे अगर आपने आठ बजे मिला दिया तो क्या घड़ी सही हो जाएगा आप बोलेंगे सर नहीं यह कौन सी बात हो कैसे सही हो जाएगा मिलाने से थोड़ी सही हो जाएगा बहले ही आपने सुबह आठ बजे मिला दिया है लेकिन अगर उसके अंदर नेचर है 24 घंट इसका नेचर तो नहीं बतलेगा यह तेज वाला नेचर आगया है तो तेज हो ही जाएगा अब करना घड़ी अगले दिन दो पहर दो दर्सार है तो तेज वाली नेचर के साथ ही दो दर्सार है तो यह जो तेज वाली नेचर के साथ दो दर्सार है तो दो तो नहीं बज़रा ह पक्का कुछ और बज़ रहा होगा वहीं हमें बताना है वास्तिक समय क्या बज़ रहा था तो बड़ा ही बड़ा ही आसाने साथ करना आई देखते हैं कैसे करना है जब भी ऐसा कुश्चन है तो सबसे पहले आप समया अंतराल काउंट करिए कि यह कुश्चन में टाइम पीरे 3 καιंट किया 8 से 8 जाऊंगा चोबिस घंट और 18 चौन चे लुवंगे यह तो आपका जबाब होना चाहिए 3 30 घंटा रॉंग वाला है गलत वाला है मैं बोलू कैसे सर कितना आसान है आठ बज़े आपने मिला दिया और वह अगले दिन दो पहर दो बज़े दरसा रही है यानि इस गलत नेचर के साथ चल चल के चल चल के चल चल के चल चल के दो बज़े दरसा रही है तो मैंसा हो अब ये right wrong का relation कैसे बनेगा 24 ये line बनाएगा कैसे एक घड़ी 24 घंटे में एक घंटा तेज हो जाता है एक घड़ी 24 घंटे में एक घंटा तेज हो जाता है इसका क्या मतलब है कि अगर right का 24 चलता है तो wrong का 25 चलता है यही तो मतलब है कि एक घड़ी 24 घंटे में एक घंटा ते इसके सापेच राइट कितना होता बस कुछ सा स्वाल हो जाएगा तो रॉंग का 30 निकालने के लिए पहले रॉंग का एक निकालना पड़ेगा तो रॉंग का एक तो राइट का कितना होता तो आप बोलेंगे सब्सक्राइब 25 इदर आएगा 24 बटे 25 सही बात है तो अब मैं ब करता था आए भाग देते हैं पांच बच्चे 25 पांच शक्का तीस और अगर मैं इसे गुड़ा कर दो तो पता है गुड़ा करने के एक सो बीस और चौविस एक सो चौवालिस बटा पांच और अभी भी कार्पीट मचाते रही कोई डरने वाली बात नहीं है अगर मैं 144 सब्सक्राइब गदल लेते है तो इस चार बटे पांच गटा को मिनट में बदले तो चार बटे पांच गुरे साथ है ना तो यह 12 और 12 चौका 48 यानि इसका मतलब यह हुआ 28 गंटा 48 मिनट 28 गंट तो इस बात का बड़ा ही साथ 17 सुत्रह मतलब है कि सर जी रांग था तो 30 सुप्स जला अगर यह रहा होता तो केवल 28 घंटा 48 मिनट चला होता यानि राइट होता तो केवल 28 घंटा 48 मिनट चला होता रॉंग था इसलिए 30 चल दिया मैं बूलेंगे यह कितना जादा चल दिया है तो आप बोलेंगे अगगे एक घंटा 12 मिनट जादा चल दिया है यह जो दोवजE का समय देख रहा हूँ पीछे का हो गड़ा होगा और अकर एक घंटा बार्हा थालिस ओघ तो दो बज़े में से एक घंटा पिछ आऊ तो एक बज़ेगा बारह मिनट और पीछ आउ तो बारह फालीस हो जाए हो तो पिक्राइबा कि वास्ते वाला स्मय बारह तालीस होगां कि इस रहों का 30 तो राइट का 28 घंटा 48 मिनृट यानि मैं कह सकता हूं रांग का 30 चला है राइट का होता तो 28 चला होता यानि यह गंटा बारह मिनट ज्यादा चला है तो यह जो समय दिखा रहा है वह गंटा बारह मिनट ज्यादा दिखा रहा होगा तो वास्तों में कितना हो रहा होगा तो अब मोलेंगे वास्तों में वह दो बज़े से गंटा बारे मिनिट पहले का जो रहा होगा बारा हगहा या एक का मौर करते या किलेते क्या करते इसी डायरेक्ट इसी डायरेक्ट सुभा आठ वजे शुभा-चैनल आच वजे मिलाये और अगया इसी सुभा-बज़े में आप डायरेक्ट सही वाला तो सुबह आठ वजे में अगला सुबह चार जाएगा और फिर चार गंटा और जोड़ूंगा तो कितना हो जाएगा बारा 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 तालिस यानि फिर भी बारा तालिस आएगा सही बात है तो बड़ा ही आसान होता है ऐसे प्रस्णों को सॉल्व करना राइट रॉंग में एक रिलेशन मनाई है और आसर कर दीजे अरे क्लियर है इसके सॉड़ लिजे बात को आगे बढ़ाते हैं अब मेरी बात को ध्यान से सुनिया और समझने का प्यास करें विद्यार्थी गल्ती क्या करते हैं विद्यार्थी को लगता है की क्यों ना था इसे एकात्म विधी से सॉल लूँ में अब आप यह सोच रहें एक घंटा तो एक घंटे में तेज हो जाएगा एक बटा चोवीस घंटा विद्याति की दिमाग में आता है कि सर ऐसे नहीं लगा सकते क्या कि कि इसका जो में सुनिए एस क्यों नहीं लगा सकते यह 24 घंटा सही वाला है कि सही वाले 24 घंटे में सही वाले 24 घंटे में तेज हुजारा एक घंटा तो सही वाले एक घंटे में तेज हुजाएगा एक बटे 24 घंटा तो अगर यह सही वाला एक घंटा का मान है तो इसमें गल गलत वाले घंटे का गुड़ा कर सकते तो इसको हम एक आत्मक्वीधी से नहीं लगा सकते क्यों नहीं लगा सकते क्योंकि जो count हो रहा है वो गलत वाले घंटे तेज बारे घंटे में दो घंटा तेज हो जाता है इसे रभीवार दो पहर दो वजे सेट किया उस समय सही समय क्या होगा जब घड़ी मंगलवार मंगलवार सुबह आठ वजे दर्सा रही है तो सब छूड़िए पहले पहले समय अंतराल कितना हो जाएगा तो आप बोलेंगे कि सर्जे रभीवार दो पहर दो वजे सेट किया है और जाना है मंगलवार सुबह आठ वजे तो एक काम करता हूँ रभीवार दो पहर दो से सुमवार दो पहर दो को चला जाता हूँ 24 गंटा और सुमवार दो पहर दो से मंगलवार के भोर को दो को चला जाता हूँ 24 बारा 24 घंटे बारे घंटे और समसिंग के जंपिंग हो रही है तो यह 402 घंटे का है अम मेरा प्रस्थきます और यह धें क्या करा है नेचर आ गया है 12 घंट 국민 दो गंटा तीज उने का दोवजे सेट किया उस सही समय क्या होगा जबाड़ी मंगलवार सुबा आठ वजे दरसा रही कर डालिए अब वही एक रिलेशन बनाई है राइट का और रॉंग का तो अब राइट रॉंग का रिलेशन कैसे बनेगा यहां एक घड़ी प्रतेग 12 घंटे में दो घंटा तेज हो जाता है यानि राइट वाला बारे चलता है तो रांग वाला 14 चलता है अब हमें यह निकाल गुडे 42 घंटा देख रहा हूं वास्तों में भी 6 घंटा पीछे ही हो रहा होगा वास्तों में कितना हो रहा हुगा, यहीं मंगलवार Restção 8 भजे से 6 गहंटा पीछे जाना पड़ेगा, मंगलवार प्राटार 2 बजे हो जाएगा बाते समझ प스타 रहें सुबह आठ वजे में से मुझे 6 घंटा पीछे जाना पड़ेगा तो मंगलवार प्रातर दो बजे हो जाएगा प्रातर दो बजे यानि 2 एम हो जाएगा अरे बात समझ पा रहें राइट का होता तो 36 चला होता है रांग का है इसलिए 42 चल दिया है मतलब 6 जादा चल दिया है तो यह जो मंगलवार शुबह आठ दिखा रहा है वो 6 आगे जा के दिखा रहा है तो वास्तों में कितना हो रहा होगा तो आठ से 6 पीछे जाएंगे दो रहा होगा क्या इसे एक आत्म विदी से हल कर सकते हैं नहीं कर सकते नहीं कर सकते नहीं कर सकते क्यों नहीं कर सकते क्योंकि सही वाले बारे घंटे में तेज हो रहा है दो गंटा जबकि हमें सही वाले घंटे के सापिछ पता है जबकि यहां काउंट हो रहा है गलत वाले ऐस इस बार धीमा होने का निचर है इसे रभी वार साम चार वजए दरशा रहा है तो आप बोलेंगे सजी समय आंत्राल है रभी वार साम चार को जाना है तो एक काम करते हैं रभीवल साम 6 से सौमवल साम 6 आजाते हैं, और फिर सौमवार साम 6 से मंगलवार साम 6 घंता है। 24 चौबिस 58 हो जाएगा, लेकिन हमें मंगलवार साम 6 यू मंगलवार साम 4 total जाना था तो marketing 60 नद प्रस्ति राइट वाला है या रांग वाला है तो आप बोलेंगे सर जी इसके अंदर नेचर है धीमा होने का ठीक है रभी वार साम कुछ है वजे शिट कर दिया उस समय सब्सक्राइब होगा जब घड़ी मंगल वार साम चार वजे दरसा रही है मतलब गलत गलत नेचर के साथ चल चल के साम 4 वजे दर्स भी है बताब राइट के लिए क निकालlkा पड़िए लिए रोंग के लिए निकालना पड़ेगा तो राइट का राइट बटा तेज तो अब बात है रांग का 46 तो राइट का 24 बटा तेज गुड़े 46 तेज दुना 46 और 24 दुना 48 अचा इस बार धीमा का नेचर था तो मतलब धीमा होके समस्ते होगे कम ही दिखाया होगा आएए हम फिराल यहां से समझते हैं रंग का है 46 चला राइट होता तो 40 चला होता इसका क्या मतलब है सर जी इस बार धीमे वाला नेचर था ना कुश्चन इसका नेचर था धीमा वह जा तो ऐसे भी पता चल रोग का है, रोग का है 46 ही चला होगा राइट होता तो 48 चला होता यानि राइट होता तो 2 गंटा और जादा ही चला होता तो अब समय क्या दिखा रहा होगा सर अब समय दो घंटा और आगे दिखा रहा होगा वास्तों वाला समय दो घंटा आगे का हो रहा होगा क्योंकि रॉंग का है 46 चला राइट होता तो 48 चला होता दो घंटा आगे ही चला होता तो जो मैं देख रहा हूं वो दो घंटा आगे का वास्तों में समय हो रहा होगा तो साम चार में दो घंटा और कर देंगे तो मंगल वार साम 6 हो जाएगा किया इसे काउंट वाले गहन्ट ही प्लोग है अगर इसे थोड़ा सा कठीन बनाना चाहें तो यह थोड़ा सा से केंड हो गए रहा का मामला दे सकते हैं लेकिन कोई दिक्कत वाली बात नहीं है एक बार विचार करिए आप देखे एक घड़ी तीन मिनट में पांस सेकंड आगे बढ़ जाता है ठीक है उसे सुबर साथ वजे सेट किया उसी दिन घड़ी आप रहां चार पंदर दिखा रहा है तो सही समय क्या है तो पहले आप बताएं समया अंतराल कितना हो जाएगा तो आप बोलेंगे सर जी समया अ नौ घंटे 15 मिनट नौ घंटे 15 मिनट अब मैं बोलू यह सही वाले हैं गलत वाले हैं तो आपका जवाब होगा यह नौ घंटे 15 मिनट सही वाले हैं गलत वाले हैं तो आपका जवाब होगा सर जी गलत वाले हैं बोलू कैसे देखें साथ कितना साथ सुत्रा लिखा है है एक रिष्टा हमें बनाना है राइट का और रॉंग का अब विद्यात्री बड़ा ही धरम संकष कि सर जी रिष्टा घंटे में बनाएं यह रिष्टा मिनेट में बनाएं यह रिष्टा सेकेंड में बनाएं मैं कहता हूं आपका जो दिल कहें वह बनाएं आपका इच्छा क ज़स्ट आईगा इस वर रिष्टा में रहने देते हैं में तीन मीनट में नहीं बीबढ़ जाता है मैं चाहों तु सब को सबक्ते रिलेसन बYeं 우리 ज़्याहे घंते में चाहिए मिनट में रहने देते हैं कि एक घड़ी तीन मिनट में पांच सेकंड आगे बढ़ जाता है यानि अगर राइट वाला तीन मिनट चलता है तो रांग वाला पांच सेकंड बढ़ने का मतलब तीन मिनट प्लस पांच सेकंड और और इस सेकंड को मिनट बढ़ लेंगे तो रांग का 37 बटे 12 मिनेट चलता है अब चुक्कि आपने यह रिलेशन मिनेट में निकाल लिया तो इसको भी पूरा मिनेट में ही बदल लेते हैं तो इसको अगर मिनेट में बदलो तो कितना हो जाएगा और नौ घंटे कम अलोगा शाठ गुडे नों 540 और 15 यानि यह 555 मिनट तो अब बात है अगर रांग के 555 मिनट के साथ पेछ राइट का पता करना है तो रांग का पहले एक मिनिट निकालिये तो रांग का एक इतना हो जाएगा तो यह बारह इधर आ जाएगा तो बारह गुडे तीन बटे 37 अब बात ह 555 मिनट तो राइट का कितना तो आप बोलेंगे सजी बारह तिया 36 बटे 37 और घुडे 555 अब बात है कर मैं काट पीट मचाओ तो मुझे कितनी बार जाएगा हमें लगता है कितनी बार जाएगा तो 555 को मैं 37 से भाग करूं तो 37 कितना हो गया यह 1358 185 अब हमें लगता है प 35 एक सो पैचासी तो यह 15 बार जाएगा मैं समझ गया यह 37 गुडे 15 होता है 555 और इसका गुड़ा करो तो पंद्रह छक्का नब्वे और बचा कितना नो पंद्रह तिया पैतालिस नो पांसो चालिस कहने का मतलब कोई फरक नहीं पड़ता इसको मैं जिसमें रिलेशन ले र बोलो इसका क्या मतलब सोजी रॉंग था पांसो पच्ण चला राइट रहा होता तो 540 ही चला रॉंग होता यानि किटना नहीं कि पंद्रह मिनटा देख रहा है यानि 15 मिनिट आगे का समय देख रहा हूँ, तो वास्तों में क्या हो रहा होगा, सच चार 15 से 15 मिनिट पीछे 4 ही वज़ रहा होगा, है ना असान, रांग है इसलिए 555 चल दिया, राइट होता तो 540 ही चला होता, यानि ये 15 मिनिट इस्ट्रा चल दिया है, तो जो समय दिखा हो रहा है, अरे क्लियर है, चलिए, अब तो हमें लगता है, अब आप नहीं फसेंगे, अब मैं हर एक्जाम को ध्यान में रखके पढ़ाता हूँ, ध्यान देजेगा, चलिए, इकलौता ऐसा वीडियो होगा यूटूब पे, जहां पे गलत घड़ी के एक टाइप आपको पूफ करके कवर कराया जाएँ, चलिए, बात को अब आगे बढ़ाते हैं, इसको करी एक बर, एक घड़ी एक घंटे में पांच मेंट तेज चलता है, इसे दोपार बारे बजे सेट किया, अभी घड़ी साम साड़े छे बजे दिखा रहा है, पर तो इस समया अंतराल कितना हो जाएगा, आप बोलेंगे सर जी समया अंतराल हो जाएगा, हमें लगता है, बारे बजे सेट किया, साम साड़े छे दिखा रहा है, तो 6 गंटा 30 मिनट, 6 गंटा 30 मिनट, मैं बोलू यह राइट वाले हैं, तो आप का अंसर होगा सर जी, यह रांग वाले हैं, क्योंकि कह नेचर तो आ गया हते जोने का, इसे बारे बजे सेट कि अभी घड़ी साम साड़े 6 बजे दिखा रहा है, मतलब अपने नेचर के साथ चल चल के चल चल के दर्सा रहा है, यह रांग वाले हैं, फिर सार एक रिले समनाते हैं, राइट का और रांग का, अब यह आप की स्वत तो मिननेट में बना लेज़ें, क्या फरक बड़ता है, तो एक घड़े में पाच में चलने का मतल doctor यह हुआ कि राइट का साथ मिनाट तो रांग का 65 अब चुकी रमिनेट में र Extra में वना लिए जूकि रमिनेट में वना लिए तो यह इसको पूरा मिनेट में वदल लीजि तो रांग का 390 तो राइट का 60 बटे 65 गुडे 390 हमें लग रहा है 6 बार में जाएगा 365 इंटू 6 65 से 6 बार में 390 और 60 गुडे 6 360 क्या मतलब है इसका सजी रांग है रांग है 350 ही चल दिया यानी जो आप समय देख पार हूंगे 30 मिनट आँगे का देख पार हो वास्तों में कितना हो रहा हुछा वास्तों में इसार अभी 30 मिनट वैक ही ओर हो रहा होगा आप बात रांग का 390 चल दिया right होता तो 360 चल ला होता मतलब यह 30 मिनिट फाल तो 30 मिन आगे का दिखा रहा होगा तो वास्तों में कितना हो रहा होगा साड़े छह से तीश मेट पहले छे बज़ रहा होगा क्या इसे मैं एकात्मक विधी से लगा सकता हूं तो मैं इसे एकात्मक विधी से नहीं लगा सकता क्यों नहीं लगा सकता क्योंकि अभी विए रांग वाले टाइम ही काउंट हो रहा है करवाएंगे एक आत्मक विधी वाला कि करवाएंगे लेकिन पहले इसके रिसाट ले लिया चलिए अगला ट्राइग करिया आई ए घड़ी प्रतिने घंटे तेज हो जाती है ठीक है उसे सोमवार साम 6 बज़े सेट किया घड़ी बुद्धवार साम 6 बज़े क्या समय दरसायेगा क्या समय दरसायेगा एक्दम से वक्त जजवात सब बदल दिया इस बार यह नहीं बोलना इस बुद्धवार साम 6 बजे दर्सा रहा है नहीं 6 बजे क्या दर्साएगा मतब गलत वाला क्या दर्साएगा यह वाली बात है तो पहले आप समयां अंत्राल काउंट करिए तो अगर आप समयां अंत्राल काउंट करेंगे तो सोमवार साम 6 बजे से बुद्धवार साम 6 को जाओं तो मंगलवार साम 6 बुद्धवार साम 6 48 घंटा अब मैं बोलू है सही वाला है या गलत वाला है तो अब आपका जवाब होगा सर जी अब सही वाला घंटा है कैसे, सर कितना साव सुत행 है, कितना साव सुतल है कुशन है, एक घरी प्रत दिन एक घंटा तेज ओजाएग ठीक है, उसे सुम और साम छै बजे क्या दर्साएगा अभी दर्साया नहीं है अभी दर्साया नहीं है नीचर है खराबी वाला लेकिन वही कर दिया बुद्धवार साम 6 मुझे क्या दर्साएगा अभी दर्साएगा मतलब अभी क्या दर्साएगा वो गलत वाला दर्साना बाकी है तो बुद्धवार साम 6 मुझ क्या दर्साएगा तो मतलब यह अभी 48 घंटा सही वाले हैं तो बस तरीका तो वही रहने वाला है इस बार फिर राइट और रांग का फिर रिस्ता बनाएंगे गंते में प्रदिन का मतलब 24 घंटा 24 घंटे में एग घंटा तेजह का मतलब राइट का 24 तो रांग का 25 अब हम यह रांग वाला बताना है रांग वाला क्या दर्साएगा तो हम यह देख लें राइट 24 गुड़े 48 तो ये 24 दुना 48, 25 दुना 50 क्या मतलब है सर जी राइट है ठीक है राइट है 48 है अगर ये रांग है तो 50 होता राइट वाला डूरेसन अगर 48 है तो रांग वाला होता तो पक्का 50 होता मतलब 2 घंटा फालतू होता यानि गलत वाला कितना दिखाता गलत वाला दो घंटा फाल तो दिखाता जहानी ना दिखाके 8 जहें दिखाता उभे और यह तो बोल्ड़ा यह गलत वाला नेचर आ fascist किया बुद्वार साम 6 जहीं दर्साइगा उपताना मेन तो वही बात यानि दो घंटा आगे मतब रॉंग वाला दो घंटा आगे ही दिखाता यानि छई वजह दो गनटा आगे आठ दिखाता आठ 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 आ अरे क्लिएर है एक रड़े ही काम की बात है पता है क्या बात है नोट करके लिख लीजिए इस प्रश्ट में को एकात्मक विधी से भी अब लगा सकते हैं क्यों लगा सकते हैं क्योंकि यह जो अब समया अंत्राल काउंट हो रहा है वो सही वाले काउंट हो रहा है आप इस नोट को लिख लिजे इस प्रस्त को अब एकात्मक विधी से भी लगा सकते हैं क्योंकि समया अंत्राल वाले घंट तो सही वाले एक घंटे में तेज कितना हो जाएगा आप बोलेंगे सर जी एक बटा 24 घंटा सही बात है अब मैं बोलू सही वाले 48 घंटे में कितना तेज हो जाएगा तो आप बोलेंगे सर जी एक बटा 24 गुड़े 48 घंटा और ये 24 दुना 48 यानि 2 घंटा तेज हो जाएगा सही वाले 48 घंटे में 2 घंटा तेज हो जाएगा और 2 घंटा तेज हो जाएगा तो 6 बजे 6 ना दिखा के 6-2-8 दिखाएगा 6-2-8 दिखाएगा इसे एक आत्मग विधी से अब लगा सकते हैं क्योंकि अब हमारा सही वाला घंटा मिलने लगाए क्लियर है तो बहुत ही अच्छी बात है अगर आप मुझसे पूछेंगे सर जी इसके साथ जाओ या इसके साथ जाओ तो मैं साफ सुत्रा सब्दों में कहना चाहूंगा अगर कभी भी राइट वाला घंटा मिलने लगे तो एक आत्मक विधी के साथ यह ज्यादा वेश्ट प चलिए इसे करिए इसको मैं दोनों विधी से एक बार बताओंगा फिर उसके बार निप्टाएंगे जल्दी जल्दी लिखे आए पहले वैसे ही लगा देते हैं जैसे लगा रहे हैं फिर आपको हम एक आत्मक विधी से बता देंगे पर तो इस समया अंत्राल क्या हो है ठीक है इसे दोपार 12 विजे मिले मिलाया यह चार बजे पुर्वाहन में क्या समय दिखाएगा ताइम पीरेड कितना हो जाएगा आप बोलेंगे सजी दोपार 12 से अगर मैं बारे को जाओंगा तो बारे घंटे और फिर चार बजे पुर्वाहन के लिए 4 गंटे और 16 गं दिखाएगा अभी दिखाया नहीं है गलत वाले नेचर के साथ क्या दिखाएगा यानि यह सही वाले 16 गंटे अब यह रिलेशन मना जते हैं राइट का और रांग का कैसे बनाए एक घड़ी प्रतिदिन 15 मिनट तेज हो जाता है तो प्रतिदिन 15 मिनट तेज होने का मतलब यह हुआ कि राइट वाला 24 चलता है तो रांग वाला 24 गंटे के साथ 15 मिनट और चलता है अब इस 15 मिनट को घंटे में बदले तो 15 वटा साथ गंटा हो जाएगा तो 15 करनों 15 15 चोगा साथ 24 चोगा 96 97 वटा चार यानि राइट का 24 तो रांग का इतना अब बात यह हैं अब अगर राइट का एक तो रांग का कितना तो आप बोलेंगे सर्जी 97 वटे 4 गुडे 24 तो अब बात है अगर राइट का 16 तो रांग का कितना तो आप बोलेंगे सर्जी 97 वटे 4 गुडे 24 गुडे 16 सही बात हैं आई ये कार्ट मिट मचाते हैं कितना हो जाएगा यह 4 चोग का इसका क्या मतलब है इसका मतलब है कि राइट कातो खैर सोला अगर यही रांग है तो सोले घंटा दस मिनट दस मिनट यानि दस मिनट फाल्तू दिखाता यह सोले घंटा तो रांग कहोता तो सोले घंटा दस मिनट यानि रांग वाला दस मिनट फाल्तू दिखाएगा यानि वह चार वजे क्या दिखाएगा चार दस दिखाएगा तेज हो जाता है 15 मिनट आप इसको ऐसे मालेजे 15 कदम तेज हो रहा है 15 कदम तेज हो रहा है तो एक घंटा में कितना तेज हो जाएगा तो आप मिनट है मैं ठोड़े समय के लिए से कदम मालेता हूं कि 15 बटेज 24 कदम तेज हो जाएगा तो हमें बताना कितना है इसके घंटे इसके घंटे आपस में कैंसिर होने के बाद वैलू जो मिलेगा मिनट में ही मिलेगा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है तो कितना हो जाएगा यह आठ दुना सोला आत्रिका 24 तीन पचे पंद्रा और फिर यह पांदुना 10 यानि 10 मिनट तेज हो जाएगा और 10 मिनट तेज गएगा तो कितना मैं फिर कह रहा हूं इस बात को अच्छे से गांठ बार लीजे कि जब भी यह समया अंत्राल राइट वाले मिलने लगे तो आप एक आत्मक विदी के साथ यह सबसे बेश्ट है वही बच्पन वाला गड़ित बच्पन वाला गड़ित चलिए इसक्रीन सब्सक्राइब लीजे अगला ट्राइब करिए अभी अधि कि आई दिखे एक घरी गुरु वार प्रात्रा चार वजे सेट किया यह घरी यह तीन गंटे में 20 सेकंड बढ़ जाता है सुक्रवार रात साढ़े आठ वजे क्या समय दिखाएगा मैं बोलो समय अंत्राल कितना हो जाएगा समय अंत्राल कितना हो जाएगा समय अंत्राल कितना हो जाएगा तो आप बोलेंगे सर्जी समय अंत्राल हो जाएगा गुरु वार प्रात्रा चार वजे सेट किया है और हमें सुक्रवार रात को साढ़े आठ जाना है तो एक काम करत घृष हआए गुरुवार पप्रात्ये चार से शुकुर्वार प्रात्ये चार को चले जाते इन juste चुर्बिस 38 तीज़ को 4 गंटा 30 मिनट और तो 36 चार 40 गंटा 40 गंटा 30 मिनट 40 गंटा 30 मिनट अच्छा अगर मैं इसे भी मिनट घंटा में बदल लू तो यह हो जाएगा 40 प्लस 30 बटा 60 गंटा यह हो जाएगा एक बटा दो 40 दो चालिज दोना 801 बटे 2 गंटा 802 गंटा अब मैं बोलू यह सही वाले हैं या गलत वाले हैं तो बोला है राथ साड़े आठ मुझे क्या समय दिखाएगा मतलब दिखाया नहीं है क्या दिखाएगा मैं समझ गया राइट वाला है और अगर यह राइट वाला है तो मैं इसको एकात्मक विधी से ही जाओंगा क्योंकि वह आसान पड़ता है तीन गंटे में 20 सेकंड बढ़ जाता है तो अच्या एक गंटे में कितना तेज हो जाएगा आप बोलेंगे एक गंटे में गंटे में तीज हो जाएगा अब काटपीश मजाते है तो ये 10 और ये 27 और ये हो जाएगा 270 सेकंड है na 27 थी आए 17 270 सेकंड और 270 सेकंड का मतलब हुआ 60 चुक का 240 तो 4 मिनट और 240 के बाद 30 सेकंड और 4 मिनट 30 सेकंड 2 245 के बाद 30 सेकंड ने रहना 3 pol यानि कितना तेज आईगा 4 मिन तीस सेकंड और 4 मिनट 30 सेकंड तेज हो जाएगा तो साड़े आठ बजे 4 मिनट 30 सेकंड तेज हो जाएगा तो 8 बज कर 34 मिनट 30 सेकंड दिखाएगा अब मैं अगर इसे उस वीदी से कॉलम मेथर से सौल्व करता तो कठीन हो जाता तो जब भी राइट वाला हो आप उसे एकात्म वीदी से लगाया करिए अरे क्लियर है चले इसके साड़ लीजे तो इसी के साथ हमारा पैटन 5 भी खतम हो गया तो अभी तक आज तक जितने भी पैटन बने थे जितने भी पैटन बने थे गलत घड़ी के हमने सब कवर करा दिये ठीक है चले अब बात को थोड़ा सा और आगे बढ़ाते है चले इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करके बताना है आपके कमेंट का हम इंतजार करेंगे अगर आपको वीडियो अच्छा लगता हो तो वीडियो को लाइक किया करिए सेयर किया करिए और चैनल को सब्सक्राइब तो आपको करना ही करना है आप जो है आप हमारी महनत को नहीं देखते कि हम आपके लिए कितना महनत कर बहुत हं घडते हैं यह गलत है वाफादारी दोनxture से होनी चाहिए हम भी वर दिखा रहे हैं अगर आप सच में वीडियो देख रहे हैं अच्छा लग रहा तो ले यह затем ठीक है इसका कमेंट बाक्स में आंसर करिएगा अब आए थोड़ा सा गलत घड़ी वाले मिस्लेनियस देख लेते हैं अच्छा मिस्लेनियस का मतब यह हुआ पैटन तो यही पांची है जो बार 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 इसी में से कोई आता है कभी-कभी एक common sense बेश्ट आ जाता है गलत एक मिनट तो किसघंटे के अंतुम साथ मिनट से अधिक हो जाएगा तो बड़ा हीए आसान है पहले घंटे के दोरान एक मिनट चलिए म gold लेते हैं माझ लेत हैं इनिशियल टाइम बार से सुरू हुआ और एक बजा दो बजा तीन बजा चार बजा पांच बजा शे बजा ऐसे बजा कुल मिला के हमें बस यह बताए कॉमल सेंस बेज़ यह कोई पैटर नहीं है यह कुछ भी आएगा आपको अपना कॉमल सेंस लगाके सौल करना है क्या कर रहा है एक घड़ी पहले घंटे के दौरान एक मिनट दूसरे घंटे के एंट में दो म मिनट तो किसम घंटे के दो मिनट से अधिक हो जाएगा तो fakie एक घंटा पूरा हो घंटा हो रहा ह्या तो पहले घंटे के दौरान मिनट तेज हो रहा है तो आप देखांगे डबल डबल तेज होता जा रहा है तो पांच बजे वह पांच 16 दिखाएगा और अभी कितना तेज हो पाया हमें साथ मिनट से ज्यादा तेज करना है तो अब साथ मिनट से ज्यादा तेज होगा तो साथ मिनट से ज्यादा तेज होगा तो यह कोई पैटर नहीं है वह आपको लगाना है इसके रिष्ण लिजे अगला करिए यह भी कर लिजे देखें एग घड़ी आधी रात से पहले घंटे के पांच मिनट दूसरे घंटे के अगरत में दस मिनट तीसरे घंटे के अगराई से परकाल लेट होता है तो छे बजे घड़ी क्या दिखाएगा फिर से वही बात है फ पहले ग्वंते कि इंत में फिर दूसरे गरते गते कि तीसरे ऴंतमें चोसे ओंतdy लेट की बात है अगर हम और आप लेट हो रहा है और कोई मीटिंग लेते हैं और नहीं यहां हमारी आपके नहीं घड़ी लेट हो रहा है और घड़ी लेट हो हो रहा है तो यानि वह एक वजह एक ना वजह के बार्वपच पंच भ ही वजह रहे हैं इसे करते हैं घ्रटी का लेट हो हमारा आपका लेट हो घ्रटी का अलग मुझ मत्लब सस्थ के यह 15 ही बाद़ को दूसरे घंट के सिन दस मिनिट मिनकलत हो किना वजा के दो पैतालिस ही बजा पार है फिर आगे क्या कर रहा है बीस मिनट लेट आगे इसी प्रकार का मतलब आगे इसी प्रकार का मतलब यहां बीस मिनट लेट होगा यहां पचीस मिनट लेट होगा और यहां तीस मिनट लेट होगा तो कितना वजाएगा साड़े-पां करते हैं अब हम आपको थोड़ा सा मिस्लेनियेश टाइब करा देते हैं और कॉमन सेंस वेज़ वाले अफिस चेप्टर को खतम करते हैं एक सिकंड रुके आए अब हमने गलत घड़ी वाले प्रस्टों को वी सॉल्ब कर लिया अब बारी है पूरे घड़ी के वीविद प्रस्टों को सॉल्ब करना और इसकी बात इस चेप्टर को समाप करना आए अब वीविद टाइब को शॉल्ब करते हैं है अब वीमिल टाइप क्या होता है। कि आपके समझधारी पर अधारित्? वीउड़ टाइप का हर कोश्चन पिछले कुश्च listsal कोश्चन से अलग होता है वह विद्ध देखी के समझधारी पर सॉल्व होता है तीचर का इतना रोल है कि पहले मैं आपको को दूं आप सॉल्व करिए नहीं कर पाई तो मैं आपको समझाओं कि यह ऐसे करना जाए था है ना आए पहला कुछन सॉल्व करते हैं चलिए इसे एक बार देखिए बहुत ही प्यारा प्रस्ट ने उसके बार मैं बताता हूं कैसे सॉल्व होगा अब मेरी बात ध्यान से सुनिए और समझने का प्रयास करिए अगर मैं 10 मार्च से 10 मार्च को जाओं तो एक वर्स होता है और यह वर्स 365 का भी हो सकता है राश्ते में अगर 29 फरवरी से भेट हुआ तो 306 का अधरवाइस 365 का मैं 15 माई से 15 माई को जाओं एक वर्स 10 जून से 10 जून को जाओं एक वर्स लेकिन अगर मैं 10 जून के दो पहर 12 से जाओं तो 10 जून के दो पहर 12 को ही एक वर्स पूरा होगा यानि कभी भी अगर आपको टाइम पीरेट काउन करना है तो आप उतने टाइम से उतने टाइम को ही जंप करिए ताकि पता रहे कि हाँ इस टाइम से इसी टाइम को ही एक वर्स होगा आई क्या करें 11 अप्रेल 2019 के दो पहर 12 से 12 अप्रेल 2020 के दो पहर 12 अप्रेल 2020 के कितना समय हो जाएगा तो आप एक काम करिए आप 11 अप्रेल है ना 2019 दो पहर 12 से आप पता है कहा जंप करिए आप जंप 12 अप्रेल 2020 को जंप मत करिए वरना गड़बड हो जाएगा आप 12 अप्रेल 2020 को जंप मत करिए आप 11 अप्रेल 2019 से 11 अप्रेल 2020 को ही जंप करिए और 2020 के भी दो पहर 12 अप्रेल 2021 तक मत जाएए 12 से 12 से 12 से 30 को ही जंप कि सूचिए इस बात को हमें जाना है ग्यारे अप्रेल 2019 के दोपार बारह से तीस से बारह अप्रेल 2020 के दोपार 1229 तक तो मैं फिलहाल क्या किया मैं 12 अप्रेल का टेंसर नहीं लिया मैं 11 अप्रेल 2019 के दोपार 1230 से 11 अप्रेल 2020 के 1237 को ही जंप कर गया तो यह कितना वर्स हो गया सीधा सीधा एक वर्स हो गया और मैं गारंटी दे रहा हूं यह वर्स 366 का है अब पते है कैसे क्योंकि सर जी इस ड्यूरेसर में 2020 का जनवरी फरवरी रास्ते में आया है और फरवरी 2020 चुकि चार से भाग जा रह वर्स है तो फरवरी इसकी 29 की होगी और फरवरी 29 की होगी तो यह वर्स 366 का बनेगा है ना तो मैं आगे 11 अप्रेल 2020 1237 से अब हमें जाना है 12 अप्रेल 2020 के 1229 तक लेकिन 1229 को जंप नहीं करूंगा मैं 12 अप्रेल 2020 के 1237 को ही जंप करूंगा मैं 1237 तक को ही जंप करूंगा 11 अप्रेल 2020 1237 से 12 अप्रेल 2020 के 1237 को ही जंप करूंगा इससे सीधा सीधा इसाब रहेगा कि एक दिन होगा लेकिन बात है कि हमें दोपहर 1237 नहीं जाना था हमें दोपहर 1229 को ही जाना था और मैं अगर 37 को आ गया तो मतलब मैं 29 से 37 को आ गया म फाइनल टाइम पिरेट से मुझे आठ मिनेट कम करना है तो कितना समय बना इतना समय से आठ मिनेट कम बना तो 306 दिन ये 306 दिन ये और अब इस एक दिन में से आठ मिनेट घटाना है तो हमें लगता है 306 दिन और अगर मैं एक दिन मेंसे 8 मिनट घटा हूँ तो एक दिन का मतलब होता है 24 घंटा और 24 घंटा को मैं लिख सकता हूँ 23 घंटा तो 23 घंटा सिधा-सिधा रहने देता हूँ और मेंत यह 8 मिनट घटा देता हूँ तो बचेगा बावन मिनेट तो कितना टाइम पिरिएड हो जाएगा 306 दिन 23 घंटा बावन मिनेट क्लियर है तो ऐसा कुशन जब भी आए आप उसी समय से उसी समय को ही जम करिए वर्ष से फिर दिन से फिर आगे पीछे जाके टाइम पिरिएड काउंट करिए चलिए अगला ट्राइग करिए भी हाँ करिए इसे वीवीद का मतलब आपके समझदारी पर आदारी पहले आप फिर में चलिए करा एक घड़ी का डायल बना ये पहले लिजे मैं डायल बना ले रहा हूं और डायल पर एक काम करता हूं यह 12 चिन लगा देता हूं जो अंक को रिप्रेजेंट करते हैं एक दो तिन चार फांट छे साथा नोदस यारा बारे को अब क्या कर रहे हैं इनके डायल पर छे के स्थान पर डी लाईए ठीक हैं साथ के स्थान पर ई लाईए ठीक हैं और आगे इसी प्रकार इसी प्रकार का मतलब हम इसी डायरेक्शन में आ रहे थे और आगे इसी प्रकार आना है तो डी के बाद ई अगर आया है तो मैं समझ गया फिर यह एफ यह जी यह एच यह आई और यह जे अब विद्यार्थी सोचते हैं सरक काउंटिंग जे पर यानी बारे पर रोक दू या आगे काउंट करूँ अब सुनिये जहां से एकजामनर का यहां इरादा होता है कि वो जहां से सुरू करें जहां से सुरू करें वहीं पर आके 360 का ही cycle रोके 360 का ही cycle रोके यानि इस ABCD को continue करके उसी 360 तक ही continue करे तो यह IJ के बाद यहां रोकिये नहीं कि 12 पे रोक दिया फिर reverse CB आ गये नहीं आप सिधा सिधा counting 360 तक बनाईए इसे D E F G H I J K L M N O यह हो गया अब क्या कह रहे हैं तो बारे और तीन के स्थान पर क्या आएगा तो बारे के स्थान पर J आएगा और तीन के स्थान पर यह हमाएगा J M answer अरे clear है यही तो है विविदिट टाइप आपका समझदारी है ना चलिए अगला ड्राइग करिए करिए इसे पिर से वही कुछ चन है आएगे पहले dial बना लेते हैं dial बना के जैसा वह बोलें वैसे आदिस का पालन कर दिए फिरी का एक नमबर उठा लिजे क्या कर रहा है बारे के स्थान पर A आजाए ठीक है लिजे बारे के स्थान पर A आजाए और आगे अंग्रेजी वर्ड माला के एक्षरों को बामा वर्थ दिशा में क्रम से लगाए बामा वर्थ समझते हैं बामा वर्थ को अनो एंटी क्लॉक वाइज जैसे घड़ी कभी नहीं चलता है यह होता है बामा वर्थ करा बारे के स्थान पर A आजाए बाकी अंग्रेजी वर्ड माला वर्थ दिशा में क्रम से लग जाए तो यह B यह C यह D E F G H I J K L तो बताना क्या है साधे सात वजые,któ....धिस साधे साथ ऐसे वजता है ऐसे वजता है साधे साथ तो साध्य साध ग़ंटे की सुई कहां होगी तो साध्य साध्य गंटे की सुई ओगी EY F के बीच में EY F के बीच में और है चले अगला अगला कुशन ट्रै करिये है कि हम इच भर एक घड़ी एक बज़े एक बार, दो बज़े दो बार, तीन बज़े तीन बार, अर्था जितना समय होता है उतनी बार बचता है तो 24 घंटे में कितनी बार बजा, सुनिए ध्यासे एक बज़े एक बार, दो बज़े दो बार, तीन बज़े तीन बार, जितने बज़े उतनी बार, तो चार बज़े चार बार, पांच बज़े पांच बार, छे बज़े छे बार, साथ बज़े साथ बार, आठ बज़े आठ बार, नो बज़े नो बार, दस बज़े दस बार, ग् बजने वाले केस में तेरा वाला सुई होता ही नहीं है अरे 12 तक होता है फिर वापस 13 वापस एक ही हो जाता है तो वह तेरे नहीं तेरे बार नहीं बजता है तो अब बात 24 गंटे का मतलब क्या हुआ तो 24 गंटे का मतलब यह हुआ 12 गंटे का एक साइकल और दूसरा 12 गंटे का दूसरे साइकल ऐसे होता है 24 गंटा ऐसे जो है बजने वाला कारिवाई सुरू होता है न तो यह कितनी बार हो जाएगा तो पहले 12 गंटे के साइकल में कुल कितना बार बच जाएगा पहले 12 गंटे कि तेरा का आधा दो चक्का 12 तेरा चका 70 यानि बारे घंटे में बज गया 78 अब हमें 24 गंटे बताने तो 24 गंटे का मननों वही बारे घंटे का दो साइकल जाने एक साइकल में یہ तर तो आप नहाज मैं पर बार बजने में 24 सेकंड ले लिए तो आप इस बात को समझिये यह जो कहरे है नौब बार बजने में 24 सेकंड लगता है लगता हैका पर इसका क्या मतलब यह मतलब है यह मतलब है समय कॉंट करना है कि इतना बार बजने में कितना समय लिया तो समय काउंट करने के लिए इस्टाप वाज चालू करने के लिए पहले ऐसे सुई को एक बार बजना पड़ेगा और जब एक बार बजेगा तुरंत इस्टाप वाज चालू करेंगे तो बेसिकली हमने किया क्या नौ बार के लिए तो इस्टाप वाच इस्टाप वाच और पहला वाला बजना एक साथ हुआ तो हमने जो इंतजार किया नौ बार का नहीं किया हमने जो इंतजार किया वह आठ बार का ही किया तो यह होता है मतलब कहने के लिए तो नौ बार का 24 सेकंड है लेकि भार बजने का तो आपकी यह समझदारी है कि चैके भार बजनेके लिए तो पहली बार को को ब्रह दो कोई का लगा लगा ही आख Boston Grassi सेल्ट किशे किए हैं वह 5 किया तो अगर एक स्वित का नहीं होता नहीं होता थो मैं समझ लेता कि उनका इरादा इंका इरादा गणित वाले से से हैं कि 9 बार का 24 सेकंड तो एक बार का 24 बटा 9 सेकंड तो 6 बार का 24 बटा 9 गुड़े 6 सेकंड लेकिन वो तब जब 15 विकल्प में नहीं होता अगर 15 है तो प्रियाटी हम इसे ही देंगे क्योंकि यह रिजनिंग है और रिजनिंग का इस कुशन के पिछे यही लॉजिक हो होता है चलिए इस नोट लीजे चलिए अगla यहां ऑध झाल में 24 गन्टे के रणारूप में 24 बाज़े का मतलब मतलब है तो आप पॉलेंगे सही 12 गारश Rocky ॹ ई आर्टा मतलब 12 rode 14 ती tchn 15 बज़े का का मतलब 12 और 4-16 यानि 24 घंटे के प्रारूप में 12 के बाद 13 14 15 सुलू हो जाता है तो अब बात चार बजे का मतलब क्या होगा आप बोलेंगे सब्सक्राइब चार-16 और सब्सक्राइब चोड़े-चोड़े कोश्चन है न चलिए अगला ड्राई गरिया देखें एक विद्याला है दो पार एक से शुरू होता है और तीन बज़कर बावाव मिनिट तक चलता है इसमें चार पीरियड है प्रते एक पीरियड से पहले चार मिनिट का समय ए से एक विद्याला है वज्चे से एक वजज कर बावन मिनिट से में चार रहें चार पीड़ में रहा जाने के लिए एक कम्रे से कबने के लिए आने जाने का एंप उसके बाद चार पिरियन का टाइम बना कि लिए कि चार पीरियट के लिए कितना समय गया होगा आने जाने के लिए अब मेरी बात ध्यान से सुनिए और समझने का प्रयास करिए यह चार पीरियट है ठीक है पहले पीरियट में तो टीचर आते ही क्लास में इंट्री कर गया होगा यहां उसने कोई आने जाने का समय ने लिया हो क्लास खत्म और खत्म तो कोई उसने आने जाने का समय लिया ही नहीं कोई मतलब ही नहीं बंता तो उसने देखा है आपनी कितना बोध लिया 1 2 3 तीन बरेक लिया तो आग़े स्वे समय ध्यान जखूंगा चार पिरेट के लिए तीन बेक मिला अर्था जितना पीरेट उसे हिंक मिलता है कल के डेट में's atención अगर 6 पीरेट होता तो 2 और पिरेट होता तो कि शार पिरेट में कितना बेक मिलेंगे आगर एक का मान चार मिनट धो थीन में सब्सक्राइक सामा तो च्द यूश्कासट थो ये बॉर्ष बारे मिनुने ब्रेक का हटा धूँ तो 172 में से 120 मिनुने और अब इसर क्यों सक्बैंट को क्या करो हुए प्रिएधा़ तो इक पास चालिसम जाएगा खतो ठीक है चले इसे ट्राइ करिए अच्छा मुझे बात बताइए एक बजे आन हुआ चार बजे आफ हो गया कितना देर जला आप बोलेंगे सब्सक्राइब क Twin कि तीन घंटा्ग आल यानि कितना देर जला है बोल्के बढ़े वाले मेंसे झुटा तो वही बात है दो एंतालिस चालिस वजे यहान हुआ 1834 बासे बंद रुआ कितना देर फल जला वहीज यानि 12 30-34 में से 2 49 40 घटा दीजे अब घटाना भटाना आना च evoluir यह घंटा है यह मिनट है यह सेकट है अब बात 74 से 40 सेकंड जायगा नी तो यह इसे उधार देगा और यह इसे उधार देगा तो एक मिनट उधार देगा यानि 60 सेकंड उधार देगा तो यहां हो जाएगा 94 सेकंड, 60 सेकंड और 34 सेकंड हो जाएगा 94 सेकंड और 94 सेकंड में से 40 सेकंड जाएगा 15 सेकंड अब बात यहां बचा 29 मिनट, 29 मिनट में से 49 मिनट नहीं जाएगा तो यह इसको उधार देगा और यह से उधार देगा तो एक घंटा उधार देगा यनि 60 मिनट उधार देगा तो 60 और 29 मिनट और 89 मिनट में से 49 मिनट जाएगा तो बचेगा 50 मिनट अब यहां 11 घंटे ही बचे हैं और 11 घंटे में से 2 घंटे गए तो 9 घंटे यानि बल्म कितन प्रश्ण दारी पर सॉल वोगा ठीक है चलिए हाँ यह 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 प्यारा प्रस्ण है common sense वेल्ड है तीन विराइटी इसमें बनते हैं वो तीनों विराइटी में करा देता हूं बाकि ऐसे प्रस्णों के लिए और प्रस्णों के लिए आप मुझे टेलीग्राम पर मनीश सर्च करके जॉइन कर लिजेगा वहां पर मैं ऐसे और सारे प्रस्ण आपको प्रोवाइट कराऊंगा जिसकी आप प्रेक्टिस कर सकते हैं फिरहाल इसको लगाएं फिर मैं बताता हूं कैसे है कि देखिए क्या कहरे रहे हैं एक बस इस टॉप से 10 हर 3 मिनट पे चंदने के लिए बस हैं पूश्ताज में पता चला कि चंदने के लिए 10 मिन पहले बस शूड़ चुका है अगला बस साड़े 10 बजे हैं पूश्ताज कब हुआ जब भी ऐसा कुश्चन है जब भी ऐसा क्षचन है तो सबसे पहले सरसरी निगाहों से जल्दी जल्दी पढ़ लिजे रेफ्रेंश टाइम को कौपी में छाप लिया करिए सबसे पहले आप 10-30 को छाप लिजे कुछ लाइन समझ में आए ना आए बस 10-30 छाप लिजे और 10-30 पर क्या है अगला बस यह 10-30 पर क्या है अगला बस है अब आप क्या करिए अब क्या करिए अब लाइन को दुबारा पढ़िए और जो लाइन इससे टकरा के कोई नया टाइम दे उसको नोट करिए अब आए पढ़ते हैं हमने पहले यह पढ़ लिया साड़े दस बजी अगला बस है ठीक है अब आए दुबारा यही तरीका होता है इसको नोट का लिए दुबारा पढ़िए जो लाइन इसमें टकरा के नया टाइम दो उसको निकालिए फिर आगे क्या कहिए चलिए अगर हर 30 मिनिट पे हैं अगला साधे दसको है तो 100% पिछला दस को रहा होगा आगे क्या कह रहा है पूछताच में यात्री ने लिपिक ने यात्री से कहा चन्नई के लिए बस दस मिनट पहले छूट चुका है अब जरा सोच के बताईए पूछताच कब किया जाए कि काउंटर वाला बोले कि दस मिनट पहले बस छूट चुका है तो आप बहुत प्यार से कहेंगे सर जी पूस्ताच आप 10-10 पे करिये तब ही काउंटर वाला बोल पाएगा दस मिनट पहले अर्थाथ 10 बजे बश छोड़ चुका है चलिए अगला बीराइटी बनते हैं कि यह मनता है एक अगला एक अगला एक अगला एक आगला एक अगला एक अगला आपको तीनों विराइटी सौफ करने चलिए अगला विराइटी है नोट करें से आईए नौपचास से पंद्रा मिनिट पहले बैठक अस्थाल पर पहुंचने पर महेश को पता चला छोड़िया अभी रुकिया पहले पहुंचे है नौपचास से पंद्रा मिनिट पहले महेश को चला वह उस व्यक्ति से बीट मिनट पहले आये अच्छा एक पहले हैं और यह किसी वेक्ति से 20 मिनट पहले आया होगा तो आप बोलेंगे नो पहतिस वाला अगर किसी वेक्ति से 20 मिनट पहले आया है तो पक्का वेक्ति पक्का वेक्ति 9-55 को आया होगा तभी 9-35 वाला उस वेक्ति से 20 मिनट पहले आयेगा बहुत से विद्यार्थी क्या करते हैं 9-15 कर देते हैं अरे सोचिए अगर वेक्ति 9-15 पहले थोड़ी हुए तब तो यह इससे 20 मिनट देर हो गए है ना तो जो लेट आता है वो आगे जा के आता है ना तो फिसे समझ्ये बहुत प्यार से दुबारा समझ्ये और इस कुशन को ऐसे ही करना है नौपचास से 15 मिनट मतलब 29 मखेश पहुंचए और क्या पता चलाव वह उस वेक्ति से 20 मिनट पहले आए हैं तो 9.35 पर वह आयrien और किसी से 20 मिनट पहले आया है तो पता हूँ व्यक्ति कब आया होगा 9.55 को आया होगा तभी 9.55 से 20 मिनट पहले 9.35 वाला समय है ठीक है उस व्यक्त से 20 मिनट पहले आया है मतलब व्यक्ति आया है 9.55 पे जो जो का मतलब व्यक्ति जो 30 मिनट देरी से आया है जो का मतलब व्य व्क्ति तीस मिनटर हो गया है तो मीटिंग कब रहा होगा आप बोलेंगे सची पका मीटिंग फिर्टवी 925 कर रहा होगा तब भी 9 व्क्ति तीस मिनटर हो गया है अरु लिए नहीं क्या रहोगा नहों पचीस के तभी तो नो नो पच्पन वाला तभी तो नो पच्पन वाला नो पचीस वाले से तीस मिनिट देड़ से आया है ना ऐसे होता है तो आप अराम से इसको करनेक्ट करके आंसर किया करिए चलिए इसके लिए इसे और बता दीजिए मनोज घर से समानने से दस मिनिट पहले निकल गया मतलब डेली का नहीं हिसाब करना है आज का हिसाब करना है, आज वो पहुंचा साड़े नौ बजे, ठीक है, अब आये इसी से टकराते हैं, साड़े नौ बजे पहुंचा घर से रेल्वे स्टेशन पहुचने में 15 मिनट लगता है तो पक्का बता कितने बज़े निकला होगा फिर वो घर से निकला होगा 9-15 पे क्योंकि railway station साड़े 9 बजे पहुचा है और कह रहा है घर से railway station पहुचने पे 15 मिनिट लगता है यानि 100% घर से निकला है 9-15 पे अच्छा और क्या कह रहा है मनोज घर से railway station के लिए सामान निसे मतलब डेली जैसे जाता है उससे 10 मिनिट पहले निकला है तो अब बताएए आज कोई 9-15 पे निकला और कह रहा है आज मैं सामान निस समय से 10 मिनिट पहले निकल गया हूँ समान निस समय से 10 मिनिट पहले निकल गया हूँ तो समान निते मों कम निकलता होगा आप बोलेने सर्थ समान निते फिर वो 9-25 पे निकलता होगा तभी 9-15 पे निकलके वो कर सकता है कि समान निस समय से आज मैं 10 मिनिट पहले निकल गया तो समान निते मों घर से कम निकलता हो होगा 9-25 पे 9-25 तो यह समझदारी वाला प्रस्ते आपके समस्थारी वाला प्रस्ते फिर भी चाहिए तीन विराइटी बनते आपको ऐसे solve करना है जलिए इस ही के साथ इस चेपटर को psychological करते हैं, इसभी के साथ गढ़ी के जितने वेराइटे थे हमने सब कवर करा दिया अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए चैनल को subscribe करिए और जाते-जाते वीडियो को लाइक जरूर कर दिजेगा और कमेंट में आपको बताना है कि अगला चैप्टर को चाहिए पढ़